गरीब लोग होते हैं जो हर महीने के सालरी पर जीते हैं उसका कोई नमस्का दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल विने लल्बी में दोस्तों यहां पर जैसा कि आपको पता है कि यहां पर हम फेक लून आपको एक्सपोस करते हैं कोई वी आसी लो नेप जो आपको पेटाड मैथ कर रही हैं मलग किसी वी तरह से आपको मतलब आपका जीना by दिसवार करदिया है कि आपको खाने पिरने तककन और जो इजद होती है, उस इजद को बचाने के लिए आप लोग ना जाने क्या क्या करते हैं, कितना पैसा दे देते हैं, और ना जाने मतलब सोसाइड तक की नौबत आ जाती है, आप वही लोगों नो सोसाइड भी कर ली है, तो यह सब चीजों को देखते हुए हम एक्सपोस करते है तो यहां पर एक नही कहानी मैं लेके आया हूँ अलब लोन लिया ही नहीं है सिर्फ अपलाई किया था और ना जाने कितनी सारी एप्स के जो कि फर्दी एप्स हैं उनके मैसेज आने लगे कॉंटेक्स पे कॉल करने लगे लेकिन यहां पर मैं आपको बता दो तो जिनके साथ हुआए वो खुद I.T. से जुड़े हुए हैं उनके साथ ये चीज़े हुई हैं लेकिन उन्हों ने चीजों को समाल लिया क्योंकि उनको इस चीज के बारे में जानकारी थी वो I.T. से जुड़े हुए हैं तो यहां पे हम उनसे कुछ सवाल भी करेंगे तो कि आखिर वो इनसे कैसे निकले या और भी कोई सवाल है ऐसे जो मैंसे पूछूँँगा और आपके लिए काफी हैल्फ फुल होंगे आपको अच्छी इन्फोर्मेशन ही मिलेगी तो आप भी वीडियो लाफ तक देखना आप से रुकेस्ट करूँगा कि बिल्कुल मिस ना कर आती है तो आपको सबसे पहले उसका notification मिल जाएगा और साथ ही साथ मेरे दूसरे चैनल बजाते रहो पूंगी को भी सबस्क्राइब कर लें जिसका लिंक आपको description में मिल जाएगा उसको भी सबस्क्राइब कर लें हर रात दस्रे 11 की बिच में live आता हूं live पर जरूर जरूर जुड़ें अपना कोई भी कोशन करें आपके हर एक कोशन का जवाब दिया जाएगा तो आपकी में जो मुलाकात करने जा रहा हूं वो आपके सामने है और इनका नाम है आपके रहने वाले और इनका खुद की एक अपनी ID कंपनी है यह आज आपको हर एक चीज बताएंगे सबसे पहले तो यह बताएंगे कि कैसे इसने फंद गए कैसे निकले सब कुछ बताएंगे और बाकी का कुछ सवाल हैं जो इनसे हम करेंगे क्योंकि ID के बंदे है यह तो काफी अच्छी यह नॉलिज आपको देंगे कुछ कुछ कुछन मेरे हैं मैं इसे खुद पूछूँ जो बिसिकली इस एप के चक्कर में ऐसे फ़सा कि मैं फोन पे गेम खिरता तो और गेम खिरते की बीच में एक एडवर्टीफ में आगई तो वो एप डाउनलोड होगी होगी गलती से फिर रात को मैंने सोचा कि एप खोल के देखते ही क्या हैं तो एपको मैंने खोला उस प सब्सक्राइब करके देखते क्या है कि अधार रुपए संक्शन हुए तो वह भी साथ दिन के तो मुझे इसकी जर्वत तहनी मैंने उसको क्लोज कि और अनिस्टॉल कर दिया यह बात है आपकी 23 फर्वरी 2022 को मुझे इंडोनेशिया और मलेशिया के दो नंबर से वाट्टाप मेसेज आता है कि मेरा पत्चीस सो का एमाउंट है और मुझे वह दो दिन में क्लियर करने नहीं कि तो वह लीगल नॉटिस बेज़ देखे अब मैं खुद बिसनसमेन है तो मुझे लीगल नॉटिस से उतना कोई डर्वर लगता निए कि मेरा रोज कही हो गया एक तरीके से तो फिर में उनको मेसेज किया कि मैंने कोई लोन लिया निया तो शायद आपकी सिस्टम में कोई दिक्कत होगी उनके यहां से मुझे कोई जबाब कभी आये नहीं तो मुझ है कोगे आपके कॉंटाइक नमारे पास ट आप हमें आठ सार रुपे कर दो पची सो उन्होंने मांगा आप में मुझे पाजर रहे तो आप वह मुझे आठाज हमें प्परी करूं नहीं तो मैं आपके कॉंटाइक निक्त पर आपको पता हो कैसे मैं से भीशते हों काफी पुरा रिस्ट मुझे बना शेल किया है यह यह मेरा कॉंटाइक भी बाद मुझे रग गया था कि जब एप इस पर बाद में आऊंगा उसके बाद कि अधे गंडी पाद मेरे कॉंटाइक लिस्ट में ने से पांस लों को मैसेज प्रफाक से वहतारे मेरे दोस्ते और मेरे इंप्लोई तो उन्हों से मैंने बात की उन्होंने मुझे फोन के एक्ष्ण के कि सरी है मैसेज आया आपके आपको मेरा पैंकार मेरा अद्रेस वगर औ मुझे फोन के मेरे का कि ठीक है मैं इसको देखता हूं क्या का सिस्के बारे फिर तीन वजे शाम में मुझे एक बंदे का कॉल आता है उसने साठी में का कि मेरे को बाराजार रुपे दे दो मैं सब रूप दूँगा कि पैसे देने क्यों ये तो पता दो कुम से रहा नहीं का दो ये आपने लोन ली आतों से भाई कोई लोन ली रही है नहीं तो सब्सक्राइब अब उनकी बाते भी इसनी यजीव होती है उन्होंने लिखा कि मैं आपके सारे कॉंटाइट में यही से मैसे देज दूगा और जिनको नॉलेज नहीं है वो डर जाते हैं यह द्रक्त देदा जायागा और क्यों होगा तो मुझे मुझे भी डर लग रहा था लेकि मुझे ता मज़ा भी आता है यह कोई नई चीज लगी है तो फिर मैंने गूगल पर सर्च करें स्टार्ट किया कि यह स्कैम चलता कैसे बाब में मुझे आपका चैनल मिला और चैनल देखके मुझे थोरा सा बुरा सा लगा क्योंकि ऐसे बहुत से लोग ही जो पर पैसे देते चले जाते और ऐसा भी नहीं है कि आप एक बार दोगी तो खत्म हो जाता है आपकी वीडियो में था हूँ मैंने काफी लोगों से अभी अकिले में बात किये आपने आज तर्दी तीन दिने के बाद दुबाद चालू हो जाता है आपने लोग यह नहीं उसको कोई फार्ट नहीं पड़ता है तो मैंने अपने वकीलों से बात करी और साइबर क्राइम में कंप्रेंड डाल दिया है हम अपने गवर्मेंट विडिया से भी हमने उनको एप्लिकेशन एक मेल किया है कि यह जितने भी टेक लोग से उपर क्या कार्यवाइक की जाएगी मुझे अभी है हैदराबाद के काइम उनिट के एक ऑफिसर से में बात चीश चल रही है इसी मामले में तो मेरा बेसिकली है कि अब जब इस प्रॉलम से तो बहार नेकला है आसानी से क्यूंकि आपको पहले सी चीजों के आरे नौलिज थी कैसे निकलना है आपको तो जादा नहीं हुई है तो अब यहां पर चुकि आप आप इसे हैं और आपकी अपनी खुद की कंपनी हैं तो यहां पर मैं कुछ सवाल करना चाहूंगा काफी मेरे भी खुद के सवाल हैं काफी हमारे जो लोग हैं कमेंट आते रहते हैं लोग पूछते रहते हैं अब यह बद बताए यह कोई भी application है यह कैसे प्लेस्ट बेर में रदर जो प्लेस्टमर्व में कष्ट अब्लाइब जो कर रहे अजड़ा कि इस इतनी आपारी से क्यों जूतर इसे प्लेस्ट में एक्षिली जितने भी एग्रिगेटर मोबाइल एप्लिकेशन के उसी फ्लेश होगी बात नहीं जैसे एपल स्टोर भी है माई का अपना अप्लिकेशन है अब उस अप्लिकेशन को खोलने पर अगर उस पर आड्स आते तो उसका कुछ हिस्ता गूगल के पास आते है तो गूगल के लिए तो सीधा बिजनस का उप्शन है कि हाँ इतने भी लोग मेरे पर डालेंगे तो हम पर हमें उतना पैसा मिलेगा भले गूगल दे एक वीटी पुरी बैठाई हुए कि ऐसे गलत एप्स को प्रैप्वर्म पे नहीं आने देजा है लेकि वह कितना अच्छा क साथ करले च वारव करते हैं ये क्या करते हैं और ह fact करते हैं तो क्या है कर तें यह watch weldakल्डरी इनको भी है करते है वह Big Effects करते हैं तो जब भी आप कोई भी isn't करते हो सिस्छन आप की बात नहीं है आप ए टूज एट कोई भी आप डाउनल करते हैं आप जसे जब जो पहली पार ओपिन करेंगे तो आपसे कुछ पर्मिशन मांगते हैं इससे वाट्साइब भी है वह आपसे कैमरा और माइट्रोफोन का पर्मिशन मांगता है आपके काल लोग का सकते हैं अच्छा पर्मिशन ब्लाव करते हैं सब्सक्राइब करें आपके का निनयुक्च के ठीह कंहीं पर नहीं कि पर्मिश्न की तो अब नहीं ना जाने का बस ही तरीक है कि आप उसको डिनाइए कर देंगे वह आप खुले गई नहीं को पूछे लोग फिर भी पर्मीशन को करते हैं तो यह क्या पुरा माज़ा है कि दिनाइए करेंगे तो आगे नहीं बड़ेगी एप कुछ अप्स काम कामी ऐसे गड़ती है रहे लोन लेना कोई बुरी बात नहीं आप आप आपका डेटा वॉर्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अगर आप उसको डिनाइए करेंगे तो वह चले गई नहीं आप उसको डिनाइए करेंगे तो वह चले गई नहीं काफी बात आप सब्सक्राइब करें कि कॉंकि लोन लेना गलत बात नहीं मार्केट में तो आप लोन लीडें लेकिन जगए लोंगे कि अगर आपने एक बाद नहीं दिया तो नहीं दिया तो वह ऐसा सो हो रहा है बाकि अब कोई क्या सोच रहा है क्या नहीं सोच रहा है वह आपका दिमाग और ही खड़ाब हो अगर अगर आपने एक बाद सोच लिए कि हां मेरे को देना है तो आप देंके रफ़ा रफ़ा कीजिए अगर नहीं देंगे तब भी वह दिवाब मत लेकिए लेकिन इन लोगों के साथ दिक्काश किया है कि आप देंगे या ना दें उसका कोई फ्रक नहीं परता हूँ आपक लेकिन यह चुकाने के बाद भी वही हाल करते हैं जो ना देने पर तो मैं तो यह कहता हूँ पैसा देना बंद करोगे तब भी क्या होगा कि कहीं ने कहीं यह कंपनियां बंद होगी और बंद हुई है मेरे साब्से मैं ने जितना आकड़ा लगाया है आदो सो बलब दो सो हालिस के पास मेरा डाटा मेरा जो निकल के आया है मेरी वीडियो के बंद हो चुकी है और मेरे पर इसका रिकॉर्ड है मैं कर सकता हूं लेकिन मुझे यह मैंने अपने वीडियो में बोला भी है तो यह कहना हमें बहुत जादा लोगों को अभेर करना है पूरा ऐसी इंफोम में इनको कैसे रोका जाए और बाकी तो प्लेस्टोर तो है जिंदा बात वहां पे तो आप कुछ भी बना के डाल दो फरजी कोई मतलब नहीं प्लेस्टोर को आप आराम से वहां से लोन ले सकते हो तो यह स्कैम अभी कम है लेकिर खतम नहीं है यह फिर चालू हो नहीं यह क है कि यह जो पूरा स्कैम है वह बीस हजार करोर का है जी जी बिल्कुल होगा और यह और यह कोई चोटा अमाट होता नहीं है एंड उसी में एक न्यूस में यह था कि यह जो स्कैम को पैसा होते हैं वह काफी सारी तो लिगल एक्टिविटीज किया मनी रॉंटिंग के लिए यह जो आपको पता है क्योंकि आपने लिया है लोन लिया मतलब लिया नहीं लिया लेकिन आपको जानकारी हो गई आपने एक अपलाई किया आपको जानकारी हो गई लेकिन यह साथ दिन का देते कहा है दिखाते तो क्यानवे दिन का है और लोग वह चीज को चीज के लोन लेते हैं वह तो लोन जब मिल जाता ता मानों पड़ता यह तो साथ दिन के लिए है जब आप पहली बार खोलते हैं तब तो आपको एक बड़ा इमाउंट डिखता है जब आपको अपलोड कर दोगी उस एप में तब आपको एक फाइनल एमाउंट दिखेगा और फाइनल डेट दिखेगा तो अभी तक जिपने भी एप से वह साथ दिन पहले ही दिखा देते है साथ दिन में पैसा उनको वापस लेना है लेकिन काफी एप ऐसी है जो आपको 91 डेस का दिखाएंगे काफी ज़्यादा यह मैंने खुद देखी है मुझे नाम नहीं पता काफी दीपावली से पहले जो एप सी बुक्राल बंद हो गई है उनका क्या सिस्टम था कि मुझे न आपको साथ दिन के लोन दिया गया है कि अगर देखा जाए तो मोटा-मोटा तो पर ऊपर तो यह लिखते है ना कि 91 जी पचास यार का लोन पंदर में अमिलता के तना है वह तो तो इस तरह देखाए मिलता उसमें से बार अरसों रुपय अकाउंट में आते हैं क्योंकि यह है यह आपके चैनल पर काफी लोगों ने बताई कि अंतर हटार रुपया हैं यह लोग क्या होता है यह क्या होता है की सारी है पजिए करते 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 एक इनके मान लिजे से लोन वे कहें लैंडबॉल उसके अंदर आट-dस हैप 10-2002 ते यह तो लगवग ऐसे करते करते पर दस से पंदरा हैर का एक जक्ति पर लोन चल जाता है जितने भी आप लोगों को लगता है कि इसा नहीं पता है और काफे सारे एजेंट हैं जो दूसरे देश में बैठे हुए अब नेपाल को इसमें चावा मारा था उनके कॉल सेंटर्स पर इन और आपके सब्सक्राइब नेपाल में यह चल रहा है और मैं वीडियो बनाने को नेपाल का मुझे मालूम था लेकिन तब तक का फूल से चापा मान लिया चलो कोई बात नहीं तो अच्छा हुआ तो मैंने उसका वीडियो बनाया हुआ है यहां पे आपने काफी अच्छी इंफ्रमेशन देख रहे हैं के लिए काफी helpful होने वाली या आप इनकी मदद ले सकते हैं तो यहां पे दोस्तों आप देख रहे हैं कि लोग कितना परेशान हैं मतलब अगर मतलब ऐसा नहीं है कि मैं यहां पर अगर जानकर ही दे रहा हूं बैठा हुआ तो यह मुझे नहीं फचा सकते अपने पास रखनी है यह मतलब क्या करते हैं कैसे करते हैं आपको अवेर होना पड़ेगा कि ऐसी वी चीजे हो रही है लों एक नाम पे कौन से रेजिस्टर है कौन सी फेक है उन्हीं से आपको लोन लेना है तो तो उसको मारे में आप दस वाद चेक कर लो यूटूब पे वीडियो देखो, उसकी साइट पर जाओ, उसकी MDFC पता करो, तो मतलब बहुत से तरिये के आप पता कर सकते हो, ठीक है, तब भी आप लो, तो आधित जी आपका भौवा धन्यवाद आपने समय दिया, ठीक है, उसके लिए हम आपका बहुत सुक्रिया करेंगे, आपने समय दी करेंगे, तो आपके लिए यही कर सकते हैं, और तो कुछ नहीं कर सकते हैं, तो आप लाइव इंटर्वी दे सकते हैं, आपके साथ क्या हो रहा है, जब वो यूटूब पर देखेंगे, तो उनको सायथ कुछ तो समझ में आ जाया कि हाँ, आप गलत नहीं हो, या आपको किसी स्कैम में या किसी फजी बारे में आपको फसाया गया है, तो दोस्तों बस आप यहीं पर मैं वीडियो को एंड करना चाहूंगा, खतम करना चाहूंगा, बहुत समय हो चुका है, बस एक बात मैं बताना भूल गया तो, ये कि अगर किसी ने भी उन एप से लोन दिया है, और उनने एप को इंस्टॉल कर लिया है, कईया होगा आप तभी भी आपके फोन में था, एक बात फोन को आप पैक्शी कर सकते हैं, तो ठीक है ना? ये, तो यही कहने का मतलब था, मैंने आपको इसके समझाया है, क्योंकि बहुत से भाई ऐसे हैं, जिनको हमें इसी भासा में समझाना पड़ता है, अब आप ये कहोंगे, आपने फैक्टी रिसेट वोला, लोग जाया तर फॉर्मेट के नाम सी भी जानते हैं इसको, ठीक है हम लाइब पर आपको फिर से थेंक्यू कहना चाहूंगा, और फिर आपसे मुलाकात करेंगे, बहुत जड़ी, तो आप इजाते चाहूंगा, मिलूंगा किसी नेक्स वुडियो में, किसी नेक्स टॉपिक में तब तक के लिए, जैहेंद बंदे मातरम, सत्तिमेब जाये ते है।